Subscribe कीजिए आपके अपने चैनल theultimatefoundation को and please press the bell icon for the latest update on GK, GS and GA. Hey guys, welcome to our channel theultimatefoundation. So आज मैं आप लोगों के लिए अगस्त मंथ के पूरे 115 बेस्ट सेलेक्टिव एमसीक्यूज लेके आया हूं, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत Important है। ये बहुत सिलेक्टिव है और जो Important है मैं वही लाया हूं आप लोगों के लिए। सो, ये वीडियो चार पार्ट में डिवाइड होगा, हर पार्ट्स में ऑलमोस्ट थर्टी क्वेश्चंस होंगे। सो, चलिए हम चलते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। सो, पार्ट वन का हमारा पहला क्वेश्चन है। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक कप्तान के तौर पर सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज निम्न में से कौन सा बना? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है इयॉन मॉर्गन। पहले हमारे एम एस धोनी थे सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले कप्तान के तौर पर, बट अभी इनको सरपास कर चुके हैं कौन? तो इंग्लैंड के कप्तान जो कि इयॉन मॉर्गन है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, लेबनान सरकार ने बेरूत में विस्फोटक हमले के कारण कितने दिन के लिए देश में इमरजेंसी लगाने की घोषणा की है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है दो सप्ताह। सो, अभी जो लेबनान में रिसेंटली विस्फोट हुआ था उसके बारे में कुछ डिटेल्स पढ़ लेते हैं हम लोग। तो लेबनान की जो राजधानी है वो क्या है? बेरूत है। वहाँ की राजभाषाएं क्या है? अरबी है और फ्रांसीसी है। वहाँ के राष्ट्रपति मिशेल सुलेमान है, वहाँ के प्रधानमंत्री साद हरीरी है और वहाँ की मुद्रा लेबनानी पाउंड है। और लेबनान कहाँ स्थित है? तो लेबनान पश्चिमी एशिया के भूमध्य सागर पूर्वी तट पर स्थित है। और इसके उत्तर पूर्व में क्या है? इसके उत्तर पूर्व में सीरिया है और दक्षिण में इजराइल स्थित है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, Indian Premier League IPL के थर्टींथ सीजन की मेजबानी कौन देश करेगा? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है नंबर ए, संयुक्त अरब अमीरात, यूएई इसकी मेजबानी करेगा। जनरली ये अप्रैल महीने में स्टार्ट हो जाती थी, बट इस बार कब स्टार्ट होगा? इस बार स्टार्ट होगा नाइनटीन सितंबर से स्टार्ट होगा और टेंथ नवंबर तक चलेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, HDFC bank के अगले सीईओ के रूप में निम्न से किसको नियुक्त किया गया है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ए शशिधर जगदीशन। ये HDFC के अगले चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ और एमडी दोनों होंगे। और ये इन्होंने 2008 में बैंक के साथ चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर सीएफओ के रूप में जुड़ा था। ये पेशे से एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, केंद्र सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार जनधन बैंक खातों की संख्या कितनी हो गई है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी चालीस करोड़।
इसके खातों की संख्या लगभग 40 करोड़ हो चुकी है और इसमें जो इस बैंक खातों में डिपॉजिट्स कितने हैं, अराउंड 1.3 लाख करोड़। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय पहलवान का नाम हरियाणा के खेल और युवा मामले विभाग में उप निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, किस भारतीय पहलवान का नाम? सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर है डी बबीता फोगाट। और बबीता बबीता फोगाट को हम लोग जानते ही है कि बबीता फोगाट ने 2014 के राष्ट्रमंडल मीन्स कॉमनवेल्थ खेल में स्वर्ण पदक जीता था। तो एक्चुअली जॉइंटली इन दोनों का नाम युवा मामले विभाग में उपनिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, जो कि बबीता फोगाट है भारतीय पहलवान और कबड्डी खिलाड़ी कविता देवी। बट हमारे क्वेश्चन में क्या पूछा गया, भारतीय पहलवान। सो ये बबीता फोगाट आंसर होगा इसका। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, किस राज्य सरकार ने किसानों के लिए एडीबी वित्त पोषित थाउजेंड करोड़ रुपए की परियोजना को मंजूरी दी है? सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D Maharashtra. ADB means Asian Development Bank और इसकी मुख्यालय कहाँ है? तो फिलीपींस में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, आरबीआई के किस पूर्व गवर्नर को ग्रेट ईस्टर्न शिपिंग कंपनी में एक स्वतंत्र निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया था? सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B Urjit Patel. Urjit Patel हमारे भारत के 24वें गवर्नर के रूप में कार्यरत रहे थे इस पीरियड में सितंबर 16 से लेकर दिसंबर 2018 तक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत ने किस स्वतंत्रता सेनानी की सौवीं पुण्यतिथि एक अगस्त को मनाई? सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक का जन्म कहाँ हुआ था? महाराष्ट्र में। इनकी सौवीं पुण्यतिथि एक अगस्त को मनाई गई। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड मीन्स सेबी के चेयरमैन अजय त्यागी के कार्यकाल को कितने महीने तक बढ़ा दिया गया है? सो, अजय त्यागी हमारे करंट क्या है? करंट सेबी के चेयरमैन है। सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी मीन्स 18 महीने। सेबी के चेयरमैन अजय त्यागी के टर्म को 18 महीने बढ़ा दिया गया है। सेबी का फॉर्मेशन कब हुआ है मेरे दोस्त? तो 12 अप्रैल 1988 को। और इसका संवैधानिक पावर कब मिला है इसको? 30 जनवरी उन्नीस सौ बिरानवे को। और सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और अजय त्यागी कौन है? तो 1984 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, आयरलैंड के किस पूर्व राजनीतिज्ञ और नोबेल पुरस्कार विजेता का हाल ही में निधन हो गया? सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर है ए जॉन ह्यूम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, हाल ही में जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सो इस प्रश्न का सही आंसर है सी मनोज सिन्हा। सो करंट उपराज्यपाल थे गिरीश चंद्र मुर्मू, जिनका जिनको अभी भारत के नियंत्रक एवं महालेखा that is CAG के रूप में नियुक्त किया गया है। सो फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस देश के बीच पारस्परिक चिकित्सा पद्धति और होम्योपैथी के क्षेत्र में सहयोग पर सहमति व्यक्त की है? सो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी जिम्बाब्वे।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, डिजिटल परिवर्तन के लिए किस कंपनी ने फिनसर्वी इनकॉर्पोरेशन के साथ सहयोग किया है? IOB financial solution limited, SBI financial solution limited, PNB और बीओबी। सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, BOB, bank of Baroda financial solution limited. So हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, नरेंद्र मोदी ने प्रवीण जुगनाथ के साथ किस देश के सर्वोच्च न्यायालय भवन का उद्घाटन किया है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मॉरिशस। और मॉरिशस का राजधानी कहाँ पे है? पोर्ट लुइस में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, राष्ट्रीय शिक्षा नीति means NEP, national education policy 2020 के अनुसार किस पाठ्यक्रम को बंद कर दिया जाएगा? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, MPhil. So हमारी जो 2020 की नई शिक्षा नीति आई है, इससे पहले भारतीय शिक्षा प्रणाली 1986 था, उसके बाद ये पहला अमेंडमेंट हुआ है और ये पहली बदलाव आई है। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, किस देश ने सत्यापित समाचार पोर्टलों को अपनी पहली सूची जारी की है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बांग्लादेश। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, किसने e book standard treatment guidelines for the management of substance use disorder and behavioural addiction जारी की? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हर्षवर्धन जी ने। हर्षवर्धन जी कौन है हमारे? तो केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हैं। इस बुक का उद्देश्य क्या है? इस बुक का उद्देश्य है मादक द्रवों के सेवन और व्यवहार संबंधी लत से निपटारा दिलाना। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, छठवें ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Prakash Javadekar. So BRICS में कौन कौन से कंट्री आते हैं? B R I C S, Brazil, Russia, India, China and South Africa. इसका फॉर्मेशन 2009 में हुआ था। और ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट कहाँ पे होगा? अभी सेंट पीटर्सबर्ग रशिया में होगा। कब होगा? जुलाई 22 में होगा। और ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट का चेयरपर्सन कौन होगा? तो व्लादिमीर पुतिन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, बीसीसीआई ने खिलाड़ियों को उम्र गलत बताने पर निम्न में से कितने साल का प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 2 साल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, बिहार की निम्न में से किस योजना को जी ट्वेंटी सम्मेलन में प्रस्तुतिकरण किया जाएगा? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जल निश्चय योजना। और इस जल निश्चय योजना का उद्देश्य क्या है? ग्रामीण क्षेत्रों के प्रत्येक घर को 2019-20 तक पाइप द्वारा शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, हाल ही में किस देश ने महात्मा गांधी की प्रति को अपने सिक्कों पर चित्रित करने का फैसला किया है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है बी, ब्रिटेन।
महात्मा गांधी हमारे अभी भारतीय नोट में तो है ही, भारतीय नोटों के साथ साथ अभी ब्रिटेन में भी सिक्कों पर नजर आएंगे। महात्मा गांधी तो एक हुए, दूसरे भारतीय मूल के ब्रिटिश जासूस नूर इनायत खान, और तीसरे कौन है? Jamaican British nurse Mary Seacole. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, किस राज्य में तीन राजधानी वाली योजना को राज्यपाल की मंजूरी मिल गई है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh में अब तीन कैपिटल होंगे। तो तीनों कैपिटल क्या क्या होंगे? पहला, विशाखापत्तनम को कार्यपालक राजधानी बनाई गई है, अमरावती को विधायी राजधानी बनाई गई है और कर्नूल डिस्ट्रिक्ट को न्यायिक राजधानी बनाई गई है। और मुख्यमंत्री कौन है आंध्र प्रदेश के? तो वाई एस आर जगमोहन रेड्डी। वहां के राज्यपाल कौन है? तो विश्वभूषण हरिचंदन। आप ध्यान देंगे इस क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको करेंटली एग्जामिनेशंस में, रिसेंटली एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के बीच विजडन ट्रॉफी टूर्नामेंट हाल ही में सेवानिवृत्त हुआ, कौन ट्रॉफी जो विजडन ट्रॉफी की जगह लेगा? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Richards Botham trophy. Richard Botham trophy जो है वो विजडन ट्रॉफी की जगह लेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, हाल ही में किस सरकार ने संजीवन नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? सो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Bihar. Bihar ने संजीवन नामक ऐप लॉन्च किया है जो कि कोविड नाइन्टीन से संबंधित सभी जानकारियां उसे आप पा सकते हो। अब हम लोग चलते हैं हमारे पार्ट टू की ओर। सो हमारे पार्ट टू का पहला क्वेश्चन है, सो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पहली किसान रेल निम्न में से किन दो शहरों के बीच चलेगी? The first Kisan Rail will run between which of the following cities? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, this is Devlali से दानापुर। सो जनरली ये तो किसान रेल है वो किस लिए चलेगी? सो ये किसानों का अनाज, फल, सब्जियां ये सब कैरी करने के लिए चलेगी, कैरिज के लिए, राइट। पहले जनरली क्या करते थे हम लोग, सड़क के माध्यम से एक जगह से दूसरे जगह ये फ्रूट्स, वेजिटेबल्स ट्रांसपोर्ट करते थे, जो कि अब Railway के थ्रू होगी। सो ये कहाँ से कहाँ तक चलेगी? तो किसान रेल नासिक से देवलाली से बिहार के दानापुर तक चलेगी। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति ने रेपो दर कितने प्रतिशत बनाए रखने का सर्वसम्मति से फैसला किया है? The Monetary Policy Committee of the Reserve Bank of India unanimously decided to maintain the repo rate by what percentage? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, this is four percent. So repo rate अभी करंटली फोर परसेंट मेंटेन करने के लिए यूनानिमसली डिसीजन लिया गया है। सो रेपो रेट क्या होता है दोस्त? तो रेपो रेट होता है जब कभी भी किसी अदर बैंक को अगर कुछ लोन या कुछ फंडिंग की आवश्यकता होती है तो आरबीआई उसको रेपो रेट पे लेंड करता है।
और अगर आरबीआई को अगर फंड की आवश्यकता होती है और अदर बैंक से बोरो करना चाहता है तो किस पे बोरो करता है वो? रिवर्स रेपो रेट पे। ऑब्वियसली आप समझ सकते हो reverse repo rate will always be less than repo rate because वो आरबीआई का मार्जिन होता है, राइट। सो जितने भी रेट्स होते हैं, रेट्स पे स्पेसिफिकली मैं एक अलग से वीडियो ले आऊँगा, that will be very important for you guys. So अभी मैं current repo rate and reverse repo rate जितने भी तरह का रेट्स हैं आज के डेट पे, मैं उसके लिए अभी स्क्रीनशॉट लेके आया हूँ आप लोगों के लिए। सो आप देख सकते हो रेपो रेट कितना है हमारा 4%, रिवर्स रेपो रेट कितना 3.35%, मीन्स 0.65% का यहाँ पे मार्जिन है आरबीआई का। उस तरह marginal standard facility rate, MSFR rate 4.25%, bank rate 4.25, CRR rate, cash reserve ratio है 3%, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो कितना है 18%, राइट। सो ये आप अंडरस्टैंड कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 3। फॉर्ब्स की दुनिया में सर्वाधिक कमाई करने वाले टॉप 10 अभिनेताओं की सूची में निम्न में से कौन इकलौते भारतीय शामिल हैं? Which of the following Indians is included in the Forbes list of the highest grossing top 10 actors in the world? So इस प्रश्न का सही उत्तर है option number A, Akshay Kumar. So he is the only Indian who got placed in this list of the Forbes की दुनिया में सर्वाधिक कमाई करने वाले टॉप 10 अभिनेताओं की सूची में अक्षय कुमार इकलौते भारतीय हैं। इसमें 362 करोड़ रुपए, this is 4.85 crore dollars की कमाई के साथ अक्षय छठे नंबर पे हैं, जबकि 654 करोड़ रुपए के साथ ड्वेन जॉनसन सूची में शीर्ष पे हैं। सो ड्वेन जॉनसन कौन है? ड्वेन जॉनसन जो आप, अ, डब्ल्यू डब्ल्यू ई का अगर चैंपियनशिप देखा होगा आप लोगों ने, तो उनमें रॉक का रोल प्ले करते थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4। आईसीसी ने 2021 की टी ट्वेंटी विश्व कप की मेजबानी निम्न में से किस देश को सौंपी है? ICC has handed over the hosting of 2021 T20 World Cup to which of the following country? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, this is Bharat, अपना इंडिया। सो, अभी 2021 का जो वर्ल्ड कप होगा वो इंडिया में होगा और 2022 का जो वर्ल्ड कप होगा वो ऑस्ट्रेलिया में होगा। सो कोरोना वायरस के चलते इस साल अक्टूबर में ऑस्ट्रेलिया में होने वाला टी ट्वेंटी विश्व कप एक साल के लिए टल गया है। वहीं अगले साल यानी 2021 में होने वाला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत में ही खेला जाएगा और 2022 का टूर्नामेंट कहाँ पे होगा? ऑस्ट्रेलिया में। आप ध्यान रखेंगे इस चीज को। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5। हाल ही में किस राज्य ने परिवार पहचान पत्र that is PPP योजना शुरू किया है? Recently which state has introduced family identity card, this is PPP scheme? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, that is Haryana.
सो हरियाणा ने क्या किया अभी? परिवार पहचान पत्र नामक एक विशिष्ट पहचान पत्र लॉन्च किया है जिसमें 8 डिजिट का नंबर होगा। हाँ, तो आप लोगों को पता ही है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन है अभी, तो मनोहर लाल खट्टर जी। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, संघ लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष निम्न में से किसे चुना गया है? Who among the following has been elected the new chairman of the Union Public Service Commission, that is UPSC? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, that is Pradeep Kumar Joshi. So ये हमारे प्रदीप कुमार जोशी जी हैं। सो इनका कार्यकाल 4 अप्रैल 2022 तक रहेगा। जोशी 12 मई 2015 से ही लोक सेवा आयोग के सदस्य रह, रह चुके हैं। सो इनसे पहले कौन थे हमारे यूपीएससी के चेयरमैन? अरविंद सक्सेना जी, जिनके स्थान पे अभी ये नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किए गए हैं। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, श्रीलंका में निम्न में से किसने चौथी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली? Who among the following was sworn in as the Prime Minister of the country for the fourth time in Sri Lanka? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, that is Mahinda Rajapaksa. ये कंसेक्यूटिवली 4 टाइम्स बने हैं अभी। ये किस पार्टी से बिलोंग रखते हैं? तो श्रीलंका पीपुल पार्टी SLPP। ये 74 इयर्स के हैं। तो श्रीलंका का कैपिटल कहाँ पे है? ऑब्वियसली पता होगा आप लोगों को, दो कैपिटल है इसका। एक पहला कैपिटल कोलंबो में है एंड सेकंड क्या है? श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे। और श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपीज, राइट। इन, इनका ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? Sinhala and Tamil. So friends, just move to the next question, question number 8। किस राज्य के कोझिकोड में एयर इंडिया के विमान हादसे में दो पायलट सहित लगभग 18 लोगों की मृत्यु हो गई? In which state about 18 people including 2 pilots have died in the Air India plane crash in Kozhikode? So पता होगा आप लोगों को कोझिकोड का, का जो एयरपोर्ट है वो कहाँ पे है, तो वो केरला में है। तो इस प्रश्न का सही आंसर है option number B, that is Kerala, right. So यहाँ पे क्या हुआ, अभी रिसेंटली एयर इंडिया का एक फ्लाइट क्रैश कर गया है। वो रीजन क्या था क्रैश करने का, तो भारी बारिश के चलते क्या हुआ था, रनवे पे पानी भर आया था, ठीक है। तो इसमें ऑलमोस्ट 18 लोगों की मृत्यु हो गई है। और पता होगा आप लोगों को केरल के मुख्यमंत्री कौन है अपने, तो पिनराई विजयन। और उन्होंने रिसेंटली क्या किया है, अभी 10-10 लाख रुपए का मुआवजा देने की घोषणा की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 अगस्त 2020 को राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का उद्घाटन निम्न में से किस शहर में किया है? Prime Minister Narendra Modi has inaugurated the Rashtriya Swachhata Kendra on 8 August 2020 in which of the following city? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, New Delhi. New Delhi में भी रिसेंटली क्या हुआ है, स्वच्छ, राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का इनॉग्रेशन हुआ है। और ये किसके उपलक्ष्य में हुआ है, तो चंपारण सत्याग्रह के 100 वर्ष पूरे होने के मौके पर हुआ है, ठीक है। और कहाँ पे हुआ है, तो राजधानी अपने न्यू दिल्ली में।
So just move to the next question, question number 10। किस देश के प्रधानमंत्री हसन दियाब ने हाल ही में इस्तीफे की घोषणा की है? Which country's Prime Minister Hassan Diab has recently announced his resignation? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Lebanon. You will know about this Lebanon. अभी रिसेंटली क्या हुआ था, लेबनान में बहुत बड़ा विस्फोट हुआ था और विस्फोट किस गैस के कारण हुआ था? अमोनियम नाइट्रेट के फटने के कारण हुआ था। काफी मात्रा में अमोनियम नाइट्रेट स्टोरेज किया गया था इस कारण में। सो, अभी क्या लेबनान का राजधानी कहाँ पे है? तो राजधानी कहाँ हमारा बेरूत में है, ठीक है। और इसके राष्ट्रपति कौन है? राष्ट्रपति इसके माइकल आउन है। तो माइकल आउन को अपना इस्तीफा दे दिया है अभी रिसेंटली वहां के प्रधानमंत्री जो कि हसन दियाब है। So just move to the next question, question number 11। विश्व आदिवासी दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? World tribal day is observed on which of the following days? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, that is ninth August. ये नाइन्थ अगस्त को मनाया जाता है वर्ल्ड ट्राइबल डे। तो इस बार वर्ल्ड ट्राइबल डे का थीम क्या था? So COVID nineteen and indigenous peoples resilience, ये हमारा थीम था इसका। इसका उद्देश्य क्या होता है? सो, विश्व की देशज आबादी के अधिकारों को बढ़ावा देना एवं उनकी रक्षा करना, ये उनका उद्देश्य होता है। So just move to the next question, question number 12। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण that is F S S A I ने हाल ही में घोषणा की कि, कि स्कूलों और शिक्षण संस्थानों के कितने मीटर के दायरे के भीतर जंक फूड और अस्वास्थ्यकर भोजन की बिक्री प्रतिबंधित होनी चाहिए। The Food Safety and Standards Authority of India recently announced that the sale of junk food and unhealthy food should be banned within how many meters of the schools and educational institutions? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, that is 50 metre. अभी 50 मीटर के दायरे के भीतर आप जंक फूड और एनी अदर थिंग्स जो अनहेल्दी है आप नहीं बेच सकोगे। सो, अभी एफ एस एस ए आई के सीईओ कौन है? अरुण सिंघल जी हैं इनके सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। और एफ एस एस ए आई के हेडक्वार्टर का कहाँ पे है? सो न्यू दिल्ली में है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। हाल ही में किस देश के सुमात्रा द्वीप पर माउंट सिनाबंग ज्वालामुखी में पुनः उद्गार हुआ है? Recently on which country's island of Sumatra has the Mount Sinabung volcano resurfaced? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इंडोनेशिया। अभी इंडोनेशिया में एक वोल्केनो जिसका नाम माउंट सिनाबंग था, उसका रीसरफेस्ड हुआ, फिर से उद्गार हो गया उसका। सो, ये 400 वर्षों से निष्क्रिय था। So capital of Indonesia, Indonesia capital कौन है? तो जकार्ता। वहां के ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? तो इंडोनेशियन।
एंड वहां का करेंसी क्या है? तो इंडोनेशियन रुपया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, भारतीय सशस्त्र बल द्वारा चीन के साथ तनाव के बीच किस परियोजना को पुनर्जीवित करने की घोषणा की? Which project was announced by the Indian Armed Forces to be revived amid tensions with China? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, that is project Cheetah. अभी रिसेंटली प्रोजेक्ट चीता का अनाउंसमेंट हुआ है जिसमें अप्रोक्सीमेटली 90 हेरॉन ड्रोन को लेजर निर्देशित बम हवा से लॉन्च की जाने वाली टैंक रोधी गाइडेड मिसाइल के साथ अपग्रेड किया जाएगा। मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number 15, Indian Council for Research on International Economic Relations that is ICRIER के नए चेयरमैन के रूप में निम्नलिखित में से किसे नियुक्त किया गया है? Who among the following has been appointed as the new chairman of the Indian Council for Research on International Economic Relations? So friends, इस क्वेश्चन का सही answer option number D, that is Pramod Bhasin. So ICRIER का चेयरमैन प्रमोद भसीन को नियुक्त किया गया है और ICRIER का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो न्यू दिल्ली में है। प्रमोद भसीन इससे पहले कहाँ काम कर चुके हैं? So GE Capital India and Asia के पूर्व अध्यक्ष और सीईओ के रूप में काम कर चुके हैं। वो पेशे से क्या है? सीए है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है और उन्होंने इसकी डिग्री इंग्लैंड और वेल्स से ली है। So chartered accountant of England and Wales होता है, वहां से ली है। सो हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के लिए किस परियोजना का उद्घाटन किया गया है? Which project for Andaman and Nicobar Island has been inaugurated recently by the Indian Prime Minister? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, that is submarine cable connectivity परियोजना। सो अंडमान निकोबार का कैपिटल क्या है? तो पोर्ट ब्लेयर है, आपको पता होगा। सो, इस प्रोजेक्ट से क्या होगा? इन क्षेत्रों में पर्यटनों को बढ़ावा मिलेगा जिससे रोजगार सृजन में भी वृद्धि होगी। सो, हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव मनीष प्रभात को किस देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? Manish Prabhat, the Joint Secretary, Ministry of External Affairs, has been appointed as the next ambassador of India to which country? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, that is Uzbekistan. So इनसे पहले कौन थे Joint Secretary Ministry of External Affairs? Santosh Jha थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, निम्न में से किस जानवर के साथ मानव टकराव पर राष्ट्रीय पोर्टल सुरक्षा लॉन्च किया गया है? The national portal on human collision with which of the following animals has been launched? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हाथी। सो इसका उद्देश्य क्या है? इस पोर्टल का उद्देश्य है हमारा वास्तविक समय पर जानकारी के संग्रह और सही समय पर मानव हाथी टकरावों के निपटान का प्रबंधन भी करेगा। विश्व हाथी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हाथी दिवस पता होगा आप लोगों को ट्वेल्थ अगस्त को, जो रिसेंटली पार हुआ, अभी रिसेंटली गया है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, विश्व अंगदान दिवस that is world organ donation day निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? World organ day is observed on which of the following day? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, that is thirteen August. इसका ऑब्जेक्टिव क्या है इस वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे का? तो इसके बारे में जागरूकता फैलाना इसका ऑब्जेक्टिव है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, हाल ही में किस संगठन ने भारत में मानसून से सर्वाधिक प्रभावित समुदायों को सहायता देने की घोषणा की है? Which organization has recently announced assistance to the communities most affected by the monsoon in India? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, that is संयुक्त राष्ट्र। तो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? तो एंटोनिस गुटेरेस। उनके प्रवक्ता स्टीफन दुजारिक ने एशिया में बाढ़ की स्थिति के बारे में कहा कि बांग्लादेश में पिछले कुछ कुछ वर्षों से भयंकर एवं सबसे लंबा मानसून आया है और एक चौथाई देश के देश में बाढ़ से जूझ रहा है। सो उसके लिए क्या हुआ, रिसेंटली भी असिस्टेंस दे रहा है कौन? तो यूनाइटेड नेशंस। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, अमेरिकी डेमोक्रेट्स पार्टी ने निम्न में से किस भारतीय मूल की महिला को उपराष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए चुना है? Which of the following Indian origin women has been elected by the American Democrats Party as the candidate for vice president? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Kamala Harris. So America में इस साल नवंबर माह में राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पद के चुनाव होने हैं। कमला हैरिस भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक है। कमला हैरिस दो बार कैलिफोर्निया की अटॉर्नी जनरल रह चुकी है। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, हाल ही में किस देश ने कोविड 19 के प्रकोप का मुकाबला करने के लिए एंटीगुआ और बारबुडा को एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि दी है? Which country recently gave 1 million US dollar to Antigua and Barbuda to counter the outbreak of COVID 19? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इंडिया। अभी इंडिया ने रिसेंटली क्या किया, कोविड के सिचुएशन को देखते हुए 1 मिलियन डॉलर का असिस्टेंस किसको दिया है? तो एंटीगुआ एंड बारबुडा कंट्री को। ये कंट्रीज कहाँ है जनरली? तो इसको बोलते हैं Caribbean countries, like Grenada, Jamaica, Guyana, Trinidad and Tobago, Saint Vincent, ये सब क्या है, कैरिबियन कंट्रीज है, जिसे कैरिकॉम भी कहा जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में किस वरिष्ठ वकील को अवमानना मामले में दोषी करार दिया है? Which senior lawyer has recently been convicted by the Supreme Court in a contempt case? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Prashant Bhushan.
प्रशांत भूषण क्या है? सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील रह चुके हैं। प्रशांत भूषण को अवमानना मामले में दोषी करार दिया गया है। उनकी सजा पर ट्वेंटी अगस्त अगस्त को बहस होगी। प्रशांत भूषण को 22 जुलाई को कारण बताओ नोटिस भेजा गया है, सो कॉज नोटिस बोलते हैं इसको हम लोग। और न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा, वी आर गवई और न्यायमूर्ति कृष्ण मुरारी की पीठ ने इस मामले में भूषण को दोषी माना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, हाल ही में किस देश द्वारा जारी नया राजनीतिक नक्शा में जम्मू कश्मीर, लद्दाख, जूनागढ़ को अपना हिस्सा दिखाया है? Which country has recently shown its share of Jammu Kashmir, Ladakh, Junagadh in the new political map released by the which country? इस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, Pakistan. So ये नया नक्शा दिखाया, ये एरिया अपना भारत का है जिसको पाकिस्तान ने अपना एरिया बताया है अपने नए नक्शे में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, कर्मचारियों और नियोक्ताओं द्वारा कर्मचारी के भविष्य निधि में अगस्त 2020 से प्रभावी योगदान क्या होगा? What will be the effective contribution by the employees and employers to the employees provident fund with effect from August 2020? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर 24%। जनरली ये 24% ही होता था, बट मई में ये फाइनेंस मिनिस्टर अनाउंस की थी कि ये मई, जून एंड जुलाई ये तीन तीन महीनों के लिए क्या किया गया था, ईपीएफ कंट्रीब्यूशन 4% रिड्यूस कर दिया गया था, जो कि कंट्रीब्यूशन नियोक्ता का 2% और कर्मचारी कर्मचारी का 2% कम कर दिया गया था, जो कि अभी क्या होगा, अभी फिर से 24% ही हो जाएगा, अभी 20% नहीं रहेगा। सो ये कोविड आउटबर्स्ट के कारण कम कर दिया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, हाल ही में क्रोएशियाई एवं जर्मन शोधकर्ताओं ने किस देश के वर्षावनों से ट्विग हॉपर की एक नई प्रजाति क्लैडोनोटस भास्करी की खोज की थी? Recently Croatian and German researchers discovered a new species Cladonotus bhaskari of twig hopper from the rain forest of which country? So friends, इस क्वेश्चन का सही answer option number C, Sri Lanka. Twig hopper कहाँ पाया गया? तो श्रीलंका के सिंहराजा वर्षावन में पाया गया और ये पिछले 116 वर्षों में खोजी जाने वाली ये पहली ट्विग हॉपर प्रजाति है। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, credit rating agency ICRA ICRA के प्रबंध निदेशक और समूह मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the managing director and the group CEO of the credit rating agency ICRA limited? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, N Sivaraman. So ICRA का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो गुरुग्राम में है, गुड़गांव में। इनसे पहले एन शिवरामन जी कहाँ काम करते थे? तो ये L N T finance holding में वरिष्ठ पदों पर कार्य किया और जुलाई 31, 2020 तक आईएलएफएस के मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में कार्य किया था। सो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, किस देश ने दारचूला जिले में भारत के साथ सीमा पर सशस्त्र पुलिस बल एपीएफ की एक बटालियन तैनात की है? Which country has deployed a battalion of armed police force along the border with India in Darchula district? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, Nepal. Nepal के दारचूला जिले में भारत के साथ सीमा पर सशस्त्र पुलिस बल की एक बटालियन तैनात की गई है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, केंद्रीय शहरी और शहरी मामलों के मंत्रालय ने स्मार्ट सिटी के रूप में किन दो शहरों को चुना है? Which two cities have been chosen as the smart city by the Union Minister of Urban and Urban Affairs? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लेह एवं कारगिल। सो केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने स्मार्ट सिटी के निदेशक कौन है? राहुल कपूर ने 5 सदस्यीय केंद्रीय टीम का गठन किया है। इन शहरों को विभिन्न राज्यों में 100 स्मार्ट सिटी के अलावा चुना गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, निम्नलिखित में से किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव नियुक्त किया गया है? The private secretary of prime minister who has been appointed. So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Hardik Satish Chandra Shah. 2003 batch के आईएएस अधिकारी हार्दिक सतीश चंद्र शाह को सह टर्मिनस आधार पर प्रधानमंत्री का प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया है। इनसे पहले कौन थे? Rajiv Topno. He has taken over the charge from Rajiv Topno. So अब हम लोग चलते हैं हमारे पार्ट 3 की ओर। सो, हमारा पार्ट 3 का पहला क्वेश्चन है, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ताइवान ने हाल ही में किस देश से नवीनतम 66 F-16 jet खरीदने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? Taiwan has recently signed an agreement to buy the latest 66 F-16 jet from which country? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, America. Taiwan ने अमेरिका से 66 number of F-16 flights jet खरीदने का एग्रीमेंट किया है। सो, ताइवान का कैपिटल क्या है? ताइपेई। ताइवान का लैंग्वेज क्या है? मैंडेरिन चाइनीज। एंड उसकी करेंसी क्या है? न्यू ताइवान डॉलर। ठीक है, तो ताइवान ने किससे खरीदने का एग्रीमेंट किया है? अमेरिका से। कितना number of jet flight? 66 number of jet flight. America ने अपनी लड़ाकू विमान निर्माता कंपनी लॉकहीड मार्टिन को अगले 10 साल तक F-16 विमान का आधुनिक संस्करण बनाने का 62 अरब डॉलर रुपीस का ठेका दिया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 2, California state assembly ने हाल ही में किस दिवंगत बॉलीवुड अभिनेता को सम्मानित किया है? Which late Bollywood actor has recently been honored by the California State Assembly? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Sushant Singh Rajput. California State Assembly ने सुशांत सिंह राजपूत को सम्मानित किया है। यह सम्मान भारतीय सिनेमा और संस्कृति में योगदान के लिए दिया गया है। आपको पता ही होगा सुशांत सिंह राजपूत का बॉडी अभी 16 जून को मुंबई के उपनगर बांद्रा स्थित घर में फंदे से लटका मिला था, जिसकी जांच अभी सीबीआई कर रही है।
सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में किन दो भारतीय क्रिकेटरों ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? Which two Indian cricketers have recently retired from the international cricket? ठीक है, आप लोगों को सबको पता है कि अभी रिसेंटली महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना ने संन्यास लिया है। सो इस प्रश्न का सही answer option number A. Mahendra Singh Dhoni को तो हम लोग जानते ही हैं, उन्होंने 2011 ODI world cup, 2007 T20 world cup and 2013 champions trophy में काफी बड़ा योगदान दिया है। सुरेश रैना भी एक बहुत ही अच्छे भारतीय बल्लेबाज थे जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अप्रॉक्स 7000 रन बनाए थे। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को किस राज्य का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? Maharashtra governor Bhagat Singh Koshyari has been given additional charge of which state? किस स्टेट का एडिशनल चार्ज दिया गया है इन्हें? सो गोवा का एडिशनल चार्ज भगत सिंह कोश्यारी को दिया गया है। ठीक है, सो अभी महाराष्ट्र के करंट राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी, और इनको गोवा का एडिशनल चार्ज दिया गया है। ये 2014 लोकसभा चुनाव में नैनीताल सीट से विन भी हुए थे, जीते भी थे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, theultimatefoundation. आपको बहुत ही अच्छे अच्छे कंटेंट मिलेंगे फ्यूचर में, I really assure you. So हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में किस आईपीएस अधिकारी को गृह मंत्रालय के आंतरिक मामलों के लिए विशेष सचिव नियुक्त किया गया है? Recently which IPS officer has been appointed as a special secretary for internal affairs of the ministry of home affairs? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, V S K Kaumudi. V S K Kaumudi को special secretary for internal affairs of the ministry of home affairs नियुक्त किया गया है। सो, अभी जो वी एस के कौमुदी वो किस पद पर अभी कार्यरत थे? सो पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो बीपीआरडी। ठीक है, सो वी एस के कौमुदी आंध्र प्रदेश के कैडर के 1986 बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से किस देश ने राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देते हुए चीनी ऐप्स I Q, I Y E और टेंसेंट पर बैन लगा दिया है? Which of the following countries has banned Chinese apps iQIYI and Tencent citing national security? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ताइवान। आप कंफ्यूज मत होना, भारत इसका आंसर नहीं है। भारत ने कुछ अदर ऐप्स बंद किए थे, बट ये दो ऐप्स के इसको ताइवान ने बंद किया है। ठीक है, सो ताइवान ने चीनी streaming platform I Q I Y E and Tencent के संचालन पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। ताइवान के आर्थिक मामलों के मंत्रालय ने कहा है यह कदम चीनी मीडिया कंपनियों के प्रभावी वाल, प्रभाव वाली सहायक कंपनियों के माध्यम से ताइवान में अपनी सामग्री भेजने से रोकने हेतु उठाया गया है। सो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में मेघालय का राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? Who has recently been appointed as the governor of Meghalaya? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Satyapal Malik. Satyapal Malik ji को अभी मेघालय का राज्यपाल नियुक्त किया गया है। अभी करंटली ये गोवा के राज्यपाल थे सत्यपाल मलिक और अभी इनको मेघालय का राज्यपाल नियुक्त कर दिया गया है। सत्यपाल मलिक अगस्त 2018 से अक्टूबर 19 तक जम्मू कश्मीर के भी राज्यपाल रह चुके हैं और मलिक 21 अप्रैल 1990 से 10 नवंबर 19 तक केंद्रीय राज्य मंत्री संसदीय और पर्यटन भी रह चुके हैं। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड that is SEBI ने किसको अपना कार्यकारी निदेशक ईडी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नियुक्त किया है? Who has been appointed as the executive director by the Security and Exchange Board of India that is SEBI. So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A that is GP Garg. GP Garg को executive director of SEBI appoint किया गया है रिसेंटली। सो ये रहे हमारे जीपी गर्ग जी जिनको एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है। आप सभी को पता होगा कि सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुंबई में है और इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1988 में, but SEBI has got the statutory power in 1992 through SEBI act. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से सबसे साफ शहर कौन सा है? According to Clean Survey 2020, which of the following is the cleanest city? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Indore is the cleanest city as per the Clean Survey 2020। जो मध्य प्रदेश का इंदौर है वह लगातार चौथी बार, आप याद रखेंगे, लगातार चौथी बार सबसे साफ शहर का अवार्ड इनको दिया जा चुका है। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, निम्न में से किस भारतीय क्रिकेटर को ई बाइक गो का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? Which of the following Indian cricketers was appointed as the brand ambassador of e bike go? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Harbhajan Singh. Harbhajan Singh को ई बाइक गो का ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। सो ई वाहन स्टार्टअप कंपनी ई बाइक गो, ये स्टार्टअप कंपनी है। ई बाइक गो क्या है? स्टार्टअप कंपनी है जो कि ई वाहन के लिए है, ई वाहन के लिए, ठीक है। कंपनी अभी कहाँ कहाँ एस्टेब्लिश्ड है? मुंबई, बेंगलुरु, दिल्ली, अमृतसर, जयपुर और हैदराबाद में अपना परिचालन करती है, that is operational में है। और इन लोगों का प्लान है कि पुणे और चेन्नई ऐसे मार्केट्स में भी इसका परिचालन हो, इसमें डिमांड हो। सो इसके लिए हरभजन सिंह को as a brand ambassador appoint किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, सीबीआई ने किस पूर्व विशेष निदेशक को सीमा सुरक्षा बल that is BSF का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है?
Which former special director of CBI has been appointed as the new Director General of Border Security Force? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, Rakesh Asthana. Rakesh Asthana जो कि earlier special director of CBI थे, अभी उनको director general of BSF appoint किया गया है। ये रहे राकेश अस्थाना जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, मदारी और दृश्यम फिल्म के किस निर्माता का हाल ही में निधन हो गया? Which producer of the film Madaari and Drishyam passed away recently? So friends, इस क्वेश्चन का सही answer option number A, Nishikant Kamat. Nishikant Kamat ji ने मदारी और दृश्यम जैसी फिल्मों को प्रोड्यूस किया था, अभी उनका हाल ही में निधन हो गया है। इनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था और ये 2005 में फेमस हुए थे बहुत काफी। 2005 में मराठी एक फिल्म आई थी डोंबिवली फास्ट का डेब्यू डायरेक्शन था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, भारतीय Railway किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा पियर ब्रिज का निर्माण कर रहा है? In which state Indian Railway is constructing the longest pier bridge in the world? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मणिपुर। अभी मणिपुर में लॉन्गेस्ट पियर ब्रिज का मैन्युफैक्चरिंग किया जा रहा है। आप देख रहे हो ये ब्रिज मणिपुर का ही है, जो कि बहुत, जो कि वर्ल्ड में लॉन्गेस्ट ब्रिज होगा। यह पुल पूर्वोत्तर Railway की ओर से मणिपुर में तैयार किया जा रहा है। कहाँ तैयार किया जा रहा है? मणिपुर में, आप ध्यान रखेंगे। यह पुल 141 मीटर ऊंचाई पर बन रहा है। एक तरह से यह पुल कुतुब मीनार से भी दोगुना ऊंचा होगा। आप समझ सकते हो कुतुब मीनार से भी ट्वाइस लंबाई में होगा। यह यूरोप के मोंटेनेग्रो में बने एक सौ उनचालीस मीटर ऊंचे पुल का रिकॉर्ड तोड़ देगा। सो अभी करेंटली जो है मोंटेग्रो, यूरोप में मोंटेग्रो में एक 139 मीटर, मीटर हाइट का एक पुल है, उसको, उसका ये रिकॉर्ड तोड़ देगा। यह 141 मीटर का होने वाला है। 703 मीटर लंबे इस पुल का निर्माण इम्फाल से 65 किलोमीटर दूर नोनी जिले के मरांच गचिंग गांव में किया जा रहा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, विश्व मानवता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? World Humanitarian Day is observed on which of the following day? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, 19 August. 19 अगस्त को वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे मनाया जाता है। यह दिवस उन लोगों के लिए समर्पित है जो मानवता के लिए कार्य करते हैं तथा इसके लिए उन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी है। ठीक है, सो वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे का शुरुआत कहाँ पे हुआ था? संयुक्त राष्ट्र महासभा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, किस राज्य सरकार ने पढ़ाई तुहार पैरा नामक एक नई छात्र केंद्रित योजना शुरू करने की घोषणा की है? Which state government has announced the launch of a new student-centric scheme called Padhai Tuhar Para? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Chhattisgarh. Chhattisgarh government ने एक नया स्कीम लॉन्च किया है जो कि स्टूडेंट्स के लिए होगा, जिसका नाम है पढ़ाई तुहार पैरा। सो इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि कोरोना वायरस संक्रमण के दौरान प्रत्येक बच्चे तक शिक्षा पहुंचाना इसका उद्देश्य है। सो, अभी करेंटली चीफ मिनिस्टर कौन है छत्तीसगढ़ के? वो भूपेश बघेल जी, और वहां के गवर्नर कौन है? अनुसुईया उइके। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, ड्रीम इलेवन ने कितने करोड़ रुपए में आईपीएल 2020 सीजन के लिए स्पॉन्सरशिप राइट्स खरीदे हैं? Spending what amount Dream Eleven has bought the sponsorship rights for the IPL 2020। So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 222 करोड़ रुपए में स्पॉन्सरशिप राइट्स खरीदा है ड्रीम इलेवन ने। सो, पहले हम लोग वीवो आईपीएल कहते थे, बट अब आपको कहना पड़ेगा ड्रीम इलेवन आईपीएल, चूंकि वीवो आईपीएल स्पॉन्सरशिप इस बार नहीं कर रहा है, ड्रीम इलेवन स्पॉन्सरशिप कर रहा है। सो आईपीएल पता है आप लोग इस बार कहाँ खेला जाएगा? यूएई में खेला जाएगा, जो कि 19 सितंबर से 10 नवंबर तक चलेगा। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, यूपी सरकार में किस कैबिनेट मंत्री एवं पूर्व क्रिकेटर को कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया है? Which cabinet minister and former cricketer in the UP government has died due to corona? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Chetan Chauhan. So Chetan Chauhan Bharat के ओपनर बल्लेबाज रह चुके हैं। चेतन चौहान जी जो 1969 से 1978 के बीच में 40 टेस्ट मैच खेल चुके हैं। वे भारतीय जनता पार्टी के टिकट से साल 1991 में अमरोहा से चुनाव जीत भी चुके हैं और वहां के सांसद भी रह चुके हैं। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार समिति ने हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर का नाम राजीव गांधी खेल रत्न के लिए भेजा है? Which Indian cricketer has recently been sent the name of Rajiv Gandhi Khel Ratna by the National Sport Award Committee? So friends, इस क्वेश्चन का सही answer option number B, Rohit Sharma. Rohit Sharma का नाम अभी राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के लिए भेजा गया है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार समिति ने हाल ही में क्रिकेटर रोहित शर्मा, पहलवान विनेश फोगाट, टेबल टेनिस प्लेयर कौन है मनिका बत्रा और, और मरियप्पन थंगावेलु को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार देने के लिए सिफारिश की है। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है वो सर्वोत्तम खेल सम्मान है प्लेयर के लिए। सो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड पाने वाले ये चौथे क्रिकेटर होंगे। इनसे पहले सचिन तेंदुलकर, एम एस धोनी और विराट कोहली को ये अवार्ड दिया जा चुका है। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, निर्वाचन चुनाव आयुक्त ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, उसका नाम क्या है? Election commissioner has resigned from his post, what is his name? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Ashok Lavasa. Ashok Lavasa भी रिसेंटली इलेक्शन कमिश्नर के पद से रिजिग्नेशन दे चुके हैं। सो, इन्होंने 18 अगस्त 2020 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को अपना इस्तीफा सौंप दिया है और अभी करेंटली क्या करेंगे, एशियाई विकास बैंक एडीबी के उपाध्यक्ष पद को संभालेंगे।
सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, गूगल ने भारत में रोजगार आवेदन हेतु निम्न में से किस ऐप को लॉन्च किया है? Which of the following apps has been launched by the Google for employment application in India? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Kormo job apps. अभी रिसेंटली गूगल ने कॉर्मो नामक ऐप्स लॉन्च किया है जिसकी मदद से लोगों को नौकरी ढूंढने में क्या मिलेगी, मदद मिलेगी। सो, गूगल के इस ऐप के जरिए देश भर में खाली पदों को तलाशने में मदद मिलेगी। सो, इसका कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जो देश भर में कहीं भी वैकेंसीज होगी तो आपको इस ऐप में मिल जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने राज्य में धर्मार्थ शिक्षण संस्थानों और अस्पतालों को संपत्ति कर पर कितने प्रतिशत छूट देने की घोषणा की है? Haryana Chief Minister Manohar Lal Khattar announced what percentage of exemption on property tax to religious educational institutions and hospital in the state. So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 100%। इन्होंने 100% एग्जेम्पशन प्रोवाइड कर रहे हैं रिलीजियस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को एंड हॉस्पिटल्स को। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर राज्य में धर्मार्थ शिक्षण संस्थानों और अस्पतालों को संपत्ति कर पर 100% एग्जेम्पशन दे दिया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, स्पोर्ट्स आईवियर ब्रांड ओकले ने किस भारतीय क्रिकेटर को भारत में दो साल के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? Which Indian cricketer has been appointed as the brand ambassador for two years in India by sports eyewear brand Oakley? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B Rohit Sharma. So sports eyewear brand Oakley ने भारतीय क्रिकेटर रोहित शर्मा को दो, दो साल के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ओकले कहाँ की कंपनी है? तो कैलिफोर्निया की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, हाल ही में किस देश में सुनहरे खोल के साथ जन्मे एक कछुए की खोज हुई है? Recently in which country a turtle born with golden shell has been discovered? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी नेपाल। अभी नेपाल में एक रिसेंटली एक कछुए की खोज की गई है जिसका जो ऊपर का शेल होता है वो गोल्डन कलर का है। सो आप देख सकते हो पिक्चर में गोल्डन कलर का शेल है। सो इसका रंग जो होता है, इस तरह का रंग कैसे होता है? ये जेनेटिक म्यूटेशंस की वजह से होता है। सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में राजधानियों की श्रेणी में निम्न में से किस राजधानी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? Which of the following capital has got first place in the category of capital in the cleanliness survey 2020? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B New Delhi. अभी रिसेंटली न्यू दिल्ली को कैपिटल श्रेणी में फर्स्ट क्लीनेस्ट सिटी का अवार्ड मिला है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी ने म्यूचुअल फंड नियमों के उल्लंघन के लिए सार्वजनिक क्षेत्र में कितने वित्तीय संस्थानों पर 10-10 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है? SEBI has imposed a fine of 10-10 lakh rupees on how many public sector financial institution for violation of mutual fund rules? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। करेंटली अभी सेबी ने तीन कंपनीज पे पेनल्टी इंपोज किया है जो कि है SBI, Life Insurance Corporation of India LIC and Bank of Baroda. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, NPCI International Payments Limited that is NIPL के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who is appointed as the CEO of NPCI International Payment Limited? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Ritesh Shukla. So Ritesh Shukla को अभी एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। सो एनआईपीएल जो कंपनी है वो एनपीसीआई कंपनी की होली सब्सिडरी कंपनी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, सद्भावना दिवस कब मनाया गया? When did the Sadbhavana Diwas celebrated? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ट्वेंटियथ अगस्त। ट्वेंटियथ अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया गया। और सद्भावना दिवस किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? सो यह राजीव गांधी की जयंती पे मनाया जाता है। तो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती के उपलक्ष्य में सांप्रदायिक सद्भाव दिवस के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, सो इस बार सेवेंटी सिक्स जयंती थी, इसलिए सेवेंटी सिक्स सद्भावना दिवस, सद्भावना दिवस मनाया गया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, टोक्यो ओलंपिक के लिए टीम इंडिया को कौन प्रायोजित करेगा? Who will sponsor team India for Tokyo Olympics? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Inox group. So Inox group क्या करेगा इस बार? टोक्यो ओलंपिक्स में इंडिया टीम को स्पॉन्सर करेगा। सो टोक्यो ओलंपिक कब खेला जाएगा? तो 23 जुलाई 2021 से 8 अगस्त 2021 तक। और टोक्यो ओलंपिक ऑब्वियसली टोक्यो में होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, 15 अगस्त 2020 को पहली बार तिरंगा कहाँ फहराया गया? Where did tricolour hosted for the first time on 15 August 2020? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, New York. So इस बार सेवेंटी फोर्थ इंडिपेंडेंस डे के जश्न पर न्यूयॉर्क के प्रतिष्ठित टाइम्स स्क्वायर में पहली बार तिरंगा फहराया गया। न्यूयॉर्क में भारत के महावाणिज्य दूत रणधीर जायसवाल ने टाइम्स स्क्वायर पर स्वतंत्रता दिवस के एक विशेष स्मरणोत्सव के दौरान भारतीय ध्वज फहराया। सो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, DBS bank India limited ने किसको राष्ट्रीय वितरण के एमडी और प्रमुख के रूप में नियुक्त किया? Who was appointed as the MD and head of the national distribution by DBS Bank India Limited? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, Prashant Joshi. Prashant Joshi को अभी डीबीएस के MD and head of national distribution appoint किया गया है।
सो डीबीएस बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? सिंगापुर में। और डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड के प्रबंध निदेशक और सीईओ सुरजीत सोम को ये रिपोर्ट करेंगे। सो ये किस पोस्ट पे जा रहे हैं? तो एमडी के पोस्ट पे, मैनेजिंग डायरेक्टर के पोस्ट पे। अब हम लोग चलते हैं हमारा आखिरी पार्ट, पार्ट फोर की ओर। सो हमारा पार्ट फोर का पहला क्वेश्चन है। हमारा पहला क्वेश्चन है, टिकटॉक कंपनी के किस सीईओ ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? Which CEO of TikTok company has resigned from his post? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Kevin Mayer. Kevin Mayer जो टिकटॉक के करंट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे, उन्होंने अभी रिसेंटली इस्तीफा दे दिया है। भारत में बैन के बाद अमेरिका में भी संकट का सामना कर रहे टिकटॉक के सीईओ ने इस्तीफा दे दिया है। अभी रिसेंटली इंडिया में टिकटॉक बैन हुआ था और कंसिक्वेंटली अमेरिका ने भी टिकटॉक पे बैन करने की बात कर दी है उसकी सुरक्षा के दृष्टिकोण से। और आपको बता दें कि टिकटॉक की जो मूल कंपनी है, टिकटॉक की जो होल्डिंग कंपनी है, उसका नाम क्या है? बाइट डांस। ये आप ध्यान रखेंगे, ByteDance is the holding company of TikTok. तो हम चलते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चंस की ओर। इंग्लैंड के दिग्गज तेज गेंदबाज जेम्स एंडरसन अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में कितने विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं? England veteran fast bowler James Anderson has become the first fast bowler to take how many wickets in the international test cricket? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 600 विकेट्स। अभी रिसेंटली जेम्स एंडरसन ने 600 विकेट लेकर ये खिताब अपने नाम किया है। आप देख सकते हो। इनसे पहले, इनसे आगे कौन कौन है, मतलब 600 से ऊपर विकेट लेने वाले आप देख सकते हो मुथैया मुरलीधरन है, 800 विकेट ले चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया के सेन वॉर्न है, 708 विकेट ले चुके हैं। और भारत के अपने अनिल कुंबले हैं जो कि 619 विकेट टेस्ट में ले चुके हैं। सो अभी जेम्स एंडरसन ने ग्लेन मैकग्रा का रिकॉर्ड तोड़ा है जो कि 563 विकेट ले चुके थे और ग्लेन मैकग्रा ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर थे। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, 200 अरब की संपत्ति वाले विश्व के पहले व्यक्ति निम्न में से कौन बन गए हैं? Who among the following become the first person in the world with assets of 200 billion dollars? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है, आपको जरूर पता होगा इस क्वेश्चन का आंसर, जेफ बेजोस, जो कि अमेजन के फाउंडर हैं। सो जेफ बेजोस अमेजन का फाउंडर है, आप देख सकते हो। बिल गेट्स किसके फाउंडर है? बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं। मार्क जुकरबर्ग किसके फाउंडर है? तो फेसबुक के। एंड बिनी बंसल किसके हैं? तो कि फ्लिपकार्ट के। सो जेफ बेजोस 200 अरब डॉलर की संपत्ति वाले धरती पर पहले व्यक्ति बन गए हैं। 26 अगस्त 2020 को अमेजन संस्थापक और सीईओ जेफ बेजोस की संपत्ति बढ़कर 204.6 अरब डॉलर हो गई है। दुनिया के जो दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति हैं बिल गेट्स, उसकी संपत्ति कितनी है? 116.1 अरब डॉलर। सो काफी कम है अभी उनसे।
सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, किस राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किया है? In which state India's longest river ropeway has been inaugurated? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Assam. Assam में अभी रिसेंटली इंडिया का लॉन्गेस्ट रोपवे बनाया गया है। आप देख सकते हो फोटो। अच्छा, मैं फोटो इसलिए लाता हूँ ताकि आपको विजुलाइज कर सके आप चीज़ों को और बहुत ही ईजिली याद कर सके। कभी कभी क्या होता है एग्जाम में आपको आंसर क्लिक नहीं होगा ऑप्शन देख के, तो अगर आपके माइंड में वो फोटो विजुलाइज है तो आप फटाक से आंसर क्लिक कर सकते हो। तो थोड़ा सा फोटो पर भी ध्यान दीजिए आप लोग। सो ये इंडिया का लॉन्गेस्ट रोपवे है असम में, जो कि कितना लंबा है, 1.8 किलोमीटर लंबा है, जो ब्रह्मपुत्र नदी पर गुवाहाटी और उत्तरी गुवाहाटी को आपस में जोड़ता है। और इसका ऑलमोस्ट कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितना होगा, 56 करोड़ रुपए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, UEFA championship league 1920 किसने जीती? Who won the UEFA championship league 1920? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो कि है एफसी बायर्न म्यूनिक। अगर आपको नहीं पता है यूईएफए क्या है तो यूईएफए है union of European football association. So इसके विजेता रहे अभी एफसी बायर्न म्यूनिक। सो 23 अगस्त 2020 को German football club Bayern Munich ने यूरोपीय फुटबॉल संघ यूईएफए चैंपियंस लीग 1920 के संघ में अपनी छठवीं जीत हासिल की है। सो इन्होंने फाइनल में पेरिस सेंट जर्मन को हराया है 1-0 से। और ये कहाँ पे आयोजित किया गया था? तो पुर्तगाल के एस्टाडियो दा लूज लिस्बन में हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, दिल्ली दंगा 2020 द अनटोल्ड स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book Delhi riot 2020 the untold story? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Monika Arora. So इस पुस्तक के जॉइंट ऑथर्स कौन कौन है? मोनिका अरोड़ा, सोनाली चितलकर एंड प्रेरणा मल्होत्रा। आप देख सकते हो सोनाली चितलकर एंड प्रेरणा मल्होत्रा भी इसके को ऑथर हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, पाकिस्तान सरकार ने निम्न में से किस पूर्व प्रधानमंत्री को भगोड़ा घोषित करके ब्रिटेन सरकार से प्रत्यर्पण की मांग की है? Which of the following former prime minister has been demanded by the Pakistan government as extradition from the UK government? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Nawaz Sharif. So Nawaz Sharif को पाकिस्तान सरकार ने भगोड़ा घोषित कर दिया है और उस और यूके सरकार से उसके प्रत्यारोपण की मांग की है। सो, पाकिस्तान के तीन बार प्रधानमंत्री रह चुके नवाज शरीफ इलाज के लिए लंदन में है। भ्रष्टाचार के एक मामले में शरीफ को एक जवाबदेही अदालत ने कैद की सजा सुनाई थी।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, किस दक्षिण अफ्रीकी खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी हॉल ऑफ फेम 2020 की कक्षा में शामिल किया गया था? Which South African player was inducted into the International Cricket Council ICC Hall of Fame 2020 class? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, Jacques Kallis. Jacques Kallis को 2020 में आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। जैक कैलिस के अलावे लीसा स्टालेकर जो ऑस्ट्रेलियाई प्लेयर है, जहीर अब्बास जो पाकिस्तान के प्लेयर है, इसको आईसीसी हॉल ऑफ फेम में 2020 में जगह मिला है। तो आईसीसी हॉल ऑफ फेम जो है वो क्रिकेट में लंबे और शानदार इतिहास से खेल के दिग्गजों की उपलब्धियों को पहचानता है। सो जो बहुत ही रिनॉर्ड प्लेयर है, बहुत लंबे समय तक अच्छा प्रदर्शन किया है, सो उसको आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, वित्त मंत्रालय के मुताबिक अब कितने लाख रुपए तक के सालाना कारोबार वाले कारोबारियों को जीएसटी से छूट उपलब्ध है? So according to finance minister, businessman with how much turnover is exempted under GST? Friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 40 लाख रुपए। पहले ये लिमिट 20 लाख रुपए की हुआ करती थी, अब ये 40 लाख की हो गई है। और इसके अतिरिक्त डेढ़ करोड़ रुपए के टर्नओवर वाले लोगों को कंपोजिशन स्कीम का भी ऑप्शन अवेलेबल है। कंपोजिशन स्कीम क्या होता है? तो कंपोजिशन स्कीम में जीएसटी जो बिजनेसमैन होते हैं उनके पास एक ऑप्शन होता है कि वो सारे टर्नओवर पे वन परसेंट टैक्स पे करके सारे अदर फॉर्मेलिटीज से मुक्त हो सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य के सीएम ने राज्य की पहली समुद्री एम्बुलेंस प्रतीक्षा का उद्घाटन किया? Which state CM inaugurated the state first sea ambulance called Pratiksha? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Kerala. Kerala government ने अभी रिसेंटली समुद्री एम्बुलेंस का उद्घाटन किया है। सो केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने राज्य के पहले पूर्ण रूप से सुसज्जित समुद्री एम्बुलेंस प्रतीक्षा का उद्घाटन किया है। समुद्र में बचाव कार्यों के लिए कोच्चि में मत्स्य विभाग द्वारा अधिग्रहित किया गया था। प्रतीक्षा कोचिन शिपयार्ड, इसको किसने बनाया है? तो कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने, CSL ने। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 500 विकेट हासिल करने वाले पहले गेंदबाज कौन बने? Who became the first bowler to get 500 wickets in T twenty international? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Dwayne Bravo. So Dwayne Bravo अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 500 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बन गए। सो ड्वेन ब्रावो किस देश के खिलाड़ी है? तो वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी है। वेस्ट इंडीज के एक ऑलराउंडर प्लेयर हैं जो कि बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों में बहुत ही माहिर हैं। सो, उन्होंने Caribbean Premier League that is CPL 2020 के मैच में अपनी टीम ट्रिनबागो नाइट्स राइडर और सेंट लूसिया उक्स के बीच उपलब्धि हासिल की।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, किस राज्य सरकार ने हाल ही में इंदिरा रसोई योजना लॉन्च की है? Which state government has recently launched Indira Rasoi Yojana? So Indira Rasoi Yojana कौन से गवर्नमेंट ने रिसेंटली लॉन्च किया है? सो, इस प्रश्न का सही आंसर है option number B Rajasthan. Rajasthan government ने अभी रिसेंटली इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की है। सो, इस इंदिरा रसोई योजना में क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं? सो, इसके तहत जरूरतमंद और गरीबों को आठ रुपये प्रति प्लेट में स्वस्थ और पौष्टिक भोजन मिलेगा, जिसमें राज्य सरकार राजस्थान गवर्नमेंट ने प्रतिवर्ष हंड्रेड करोड़ रुपए खर्च करेगी अराउंड। सो यह इंदिरा रसोई योजना राज्य के 213 शहरी स्थानीय निकायों में तीन सौ अट्ठावन रसोई में चलेगी और इसमें एक्चुअली राज्य सरकार ने बारह रुपये का अनुदान दिया है और आठ रुपये खाने वाले लोगों को देना पड़ेगा। सो टोटल कॉस्ट पर थाली कितना पड़ेगा? ट्वेंटी रुपीज, जिसमें बारह रुपये सर, राज्य सरकार देगी और आठ रुपये जो व्यक्ति इसका लाभ लेना चाहेगा। सो फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने वाला पहला राज्य निम्न में से कौन सा होगा? Which of the following will be the first state to implement the national education policy 2020? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C Karnataka. So Karnataka state will be the first state जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को अपने स्टेट में लागू करेगा। तो केंद्रीय कैबिनेट ने पिछले महीने नई शिक्षा 2020 को हरी झंडी दे दी है। यह 1986, अब ध्यान रखेंगे, यह 1986 की शिक्षा नीति की जगह लेगा। जो पहले नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 हुआ करता था, जो कि अब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 हो जाएगी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, सिक्किम के नामची में किस भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान के नाम पर एक स्टेडियम का नाम रखा जाएगा? In Namchi, Sikkim, a stadium will be named after which of the former Indian football captain? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A Bhaichung Bhutia. Bhaichung Bhutia के नाम पर अभी सिक्किम में एक स्टेडियम बनाया जा। भारत में अब तक यह पहला स्टेडियम होगा जिसका नाम किसी फुटबॉलर के नाम पर होगा। साल उन्नीस सौ पंचानवे में भारतीय सीनियर फुटबॉल टीम के पदार्पण पदार्पण करने वाले बाईचुंग भूटिया ने 2011 में फुटबॉल से संन्यास ले लिया था। उन्हें साल 1998 में अर्जुन अवार्ड और 2008 में पद्मश्री का अवार्ड मिल चुका है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, केंद्र सरकार द्वारा अश्विनी भाटिया को किस बैंक का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? Ashwini Bhatia has been appointed as the new managing director of which bank by the central government? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी SBI. अभी रिसेंटली अश्विनी भाटिया को न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है SBI का।
सो अश्विनी भाटिया SBI के चौथे प्रबंध निदेशक हैं। अश्विनी भाटिया वर्तमान में वर्तमान में SBI म्यूचुअल फंड में प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में काम कर रहे हैं। उन्हें पीके गुप्ता के स्थान पर नियुक्त किया गया है, जो कि 31 मार्च से सेवानिवृत्त हुए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, क्रिकेट ड्रॉन किस प्रसिद्ध कोच पर एक पुस्तक है? Cricket Drawn is a book on which famous coach? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, Vasudev Jagannath Paranjape. So यह वासुदेव जगन्नाथ परांजपे की किताब 2 सितंबर 2020 को जारी होगी। यह पुस्तक वासुदेव परांजपे के बेटे और वर्तमान राष्ट्रीय चयनकर्ता जतिन परो परोपवे के क्रिकेट पत्रकार आनंद बासु के साथ मिलकर लिखी है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, इकतालीसवें जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की? Who chaired the forty first GST council meeting? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Nirmala Sitharaman. हमारे फाइनेंस मिनिस्टर अभी recently forty first GST council meeting का अध्यक्षता किया है। सो 27 अगस्त 2020 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने फोर्टी फर्स्ट जीएसटी परिषद की बैठक की अध्यक्षता की और इस बैठक में राज्यों के मुआवजे और राजस्व घाटे पर चर्चा की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने सरकारी नौकरी में प्रदेश के लोगों को निम्न में से कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? Recently MP government has announced which of the following percent reservation for the people of the state in the government jobs. So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 100%। सो अभी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने मध्य प्रदेश के लोगों को 100% रिजर्वेशन दिया है वहां के गवर्नमेंट जॉब के लिए। दसवीं या बारहवीं की परीक्षा मध्य प्रदेश से उत्तीर्ण करने वाले ही प्रदेश के सेवा के लिए पात्र हो सकेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 19, MCWC that is mental calculation world cup में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने हासिल किया? Who won the first gold medal for India in MCWC? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, Neelkanth Bhanuprakash. So mental calculation world cup में अभी नीलकंठ भानुप्रकाश ने गोल्ड मेडल हासिल किया है। ये बहुत ही रिसेंट न्यूज है और बहुत ही चर्चे में रहा है ये न्यूज। सो हैदराबाद के 20 वर्षीय नीलकंठ भानुप्रकाश ने 15 अगस्त 2020 को MSO that is mind sports olympiad द्वारा आयोजित मानसिक गणना विश्व cup that is mental calculation world cup में भारत के लिए स्वर्ण पहला स्वर्ण पदक जीता है। तो एमसीडब्ल्यूसी एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता है जो जर्मनी में हर दो साल में आयोजित किया जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, किस देश की सरकार ने अपनी कोविड 19 वैक्सीन स्पुतनिक 5 के उत्पादन और तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल के लिए भारत से सहयोग मांगा है? Which country's government has sought cooperation from India for the production of its COVID-19 vaccine Sputnik 5 and the third phase clinical trial? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रशिया। रूस ने भी रिसेंटली भारत से मदद मांगी है, किस लिए? तो कोविड 19 वैक्सीन जिसका नाम स्पुतनिक 5 है उसके टेस्टिंग क्लिनिकल ट्रायल के लिए।
सो, रूस ने कोविड 19 की वैक्सीन के उत्पादन के लिए भारत से सहयोग मांगा है। कोविड 19 के लिए वैक्सीन पर राष्ट्रीय विशेष विशेषज्ञ समूह ने 22 अगस्त को हुई बैठक अपनी बैठक में इस मुद्दे पर चर्चा की। Gamaleya scientist research institute of epidemiology and microbiology ने रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फंड के साथ मिलकर स्पुतनिक फाइव तैयार की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, आईएनएस विराट को किस राज्य में विघटित किया जाना है? In which state is INS Viraat to be dismantled? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए गुजरात। अभी आईएनएस विराट को गुजरात में डिसमेंटलिंग किया जाना है। सो आईएनएस विराट सो आईएनएस विराट जिसने 30 साल से अधिक समय तक भारतीय नौसेना की सेवा की है, इसको गुजरात के अलंग में ध्वस्त किया जाना है। जहाज को 3 साल पहले विघटित किया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, किस बैंक ने अपने डिजिटल परिवर्तन में तेजी लाने के लिए एक्सेंचर के साथ भागीदारी की है? Which bank partnered with Accenture to accelerate its digital transformation? So किसने किया है? सो आरबीएल ने किया है। रत्नाकर बैंक लिमिटेड ने अभी एक्सेंचर के साथ अपना पार्टनरशिप किया है। सो एक्सेंचर एक IT giant है, IT की बहुत बड़ी कंपनी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की, जिसका हेडक्वार्टर आयरलैंड में है। आरबीएल बैंक ने बैंक की सूचना प्रौद्योगिकी प्रणालियों की भविष्य की तत्परता को बदलने के लिए और बढ़ा बदलने और बढ़ाने और अपनी डिजिटल परिवर्तन यात्रा में तेजी लाने के लिए एक्सेंचर एक्सेंचर के साथ एक रणनीति साझेदारी की है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, नुआखाई जुहार त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? In which state is the Nuakhai Juhar festival celebrated? So friends, इस क्वेश्चन का आंसर है सी, ए और बी दोनों, I mean Orissa and Chhattisgarh दोनों में नुआखाई जुहार नामक फेस्टिवल मनाया जाता है। सो 23 अगस्त 2020 को रिसेंटली मनाया गया है। उड़ीसा एंड छत्तीसगढ़ एवं अन्य पड़ोसी राज्यों में नुआखाई जुहार त्योहार मनाया गया। यह यह मौसम की नई फसल का स्वागत करने के लिए मनाया जाता है। इसे नुआखाई परब या नुकाही भेंटघाट भी कहते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, डिजिटल ग्राहक अनुभवों को बढ़ाने के लिए एडोब के साथ किस बैंक की भागीदारी है? Which bank has partnership with Adobe to enhance digital customer experience? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी HDFC। अभी रिसेंटली HDFC ने एडोबी के साथ साझेदारी की है ताकि उसका डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन इन्हेंसमेंट हो सके। सो 27 अगस्त 2020 को HDFC bank ने अपने ग्राहकों के डिजिटल अनुभवों को बढ़ाने के लिए एडोब के साथ रणनीतिक साझेदारी की है।
सो साझेदारी एडोब एक्सपीरियंस क्लाउड सॉल्यूशंस द्वारा संचालित है और एचडीएफसी बैंक को किसी भी समय और कहीं भी नए ग्राहकों के साथ व्यक्तिगत डिजिटल अनुभव प्रदान करने की मदद करेगी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, काला सागर में प्राकृतिक गैस के भंडार की खोज किस राष्ट्र ने की? Which country discovered the natural gas reserve in the Black Sea? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, तुर्की। अभी टर्की ने रिसेंटली ब्लैक सी में नेचुरल गैस रिजर्व्स की खोज की है। सो 21 अगस्त 2020 को तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयप एर्दोगन ने काला सागर तट में बड़े प्राकृतिक गैस भंडार की खोज की घोषणा की है। राष्ट्रपति द्वारा यह घोषणा 320 बिलियन क्यूबिक मीटर प्राकृतिक गैस की खोज की गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, केंद्र सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास के लिए निम्न में से किस हेल्पलाइन की सेवा शुरू की है? Which of the following helpline services has been started by the central government for mental health rehabilitation? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, किरण। अभी रिसेंटली किरण नामक एक हेल्पलाइन सर्विस स्टार्ट किया गया है जिसका उद्देश्य मेंटल मेंटल हेल्थ रिहेबिलिटेशन है। किरण हेल्पलाइन सेवा शुरू किया है। यह एक फ्री हेल्पलाइन है जिसे केंद्र सरकार द्वारा शुरू किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य मानसिक स्वास्थ्य पुनर्सुधार संबंधी सेवाएं उपलब्ध कराने के साथ साथ हेल्पलाइन का उद्देश्य तनाव, चिंता, डिप्रेशन, स्ट्रेस डिसऑर्डर और महामारी के चलते पैदा हुए मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी आपातकालीन सेवाएं उपलब्ध सेवाएं उपलब्ध कराना उपलब्ध कराना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, निम्न में से किस देश में खुदाई के दौरान 300 मीटर नीचे 3800 साल पुरानी किराट देवी की मूर्ति मिली है? In which of the following countries 3800 years old statue of Kiran Devi has been found 300 metre down during excavation? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नेपाल। अभी नेपाल में रिसेंटली 3800 साल पुराना किराट देवी की मूर्ति मिली है। नेपाल के धूलीखेल में करीब 3800 साल पुराना किराट देवी की मूर्ति मिलने से पुरातत्वविद और विरासत को सहेजने वाले लोग उत्साहित हैं। इन मूर्तियों को जमीन से करीब 300 मीटर नीचे पाया गया है। बताया जा रहा है कि यह मूर्ति नेपाल की सबसे पुरानी मूर्तियों में से एक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, वित्त मंत्रालय द्वारा राज्यसभा में प्रस्तुत किए गए आंकड़ों के मुताबिक प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में सबसे शीर्ष राज्य कौन सा है? According to the data presented in the Rajya Sabha by the Finance Ministry, which is the top state in, in the list of loans to women under the Pradhan Mantri Mudra Yojana? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर option number C, Tamil Nadu. So Tamil Nadu state जो है वो टॉप पे रहा है लोन्स टू वुमेन, वुमेन को लोन्स देने में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत। तमिलनाडु प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने में सबसे ऊपर रहा है। इसके बाद पश्चिम बंगाल और कर्नाटक का स्थान है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी को देखते हुए ड्राइविंग लाइसेंस एवं वाहन संबंधी अन्य दस्तावेजों के नवीनीकरण की सीमा कब तक के लिए बढ़ा दी है? How long has the central government increase the renewal limit for driving licence and the other vehicle related document in the view of corona pandemic? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी 31 दिसंबर तक बढ़ा दिया गया है। सो कोरोना वायरस लॉकडाउन की वजह से पहली बार दस्तावेजों को रिन्यू करने की अवधि को बढ़ाकर 30 जून कर दिया गया था। इसके बाद दूसरी बार उसे बढ़ाकर 30 सितंबर किया गया था और अभी तीसरी बार अभी बढ़ाया है 31 दिसंबर तक कर दिया गया है। तो इसका उद्देश्य जनरली ये है कि भीड़ भाड़ इकट्ठा ना हो ताकि कोरोना वायरस को हम लोग रोक सकें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, भारतीय Railway ने किस वर्ष तक अपनी 33 बिलियन से अधिक इकाइयों की ऊर्जा की आवश्यकता को पूरा करने के लिए निर्धारित किया है? By which year Indian Railways has earmarked to meet its energy requirement of more than 33 million billion units? So friends, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर नंबर बी 2030। सो 27 अगस्त 2020 को भारतीय Railway ने अपनी सभी ऊर्जा जरूरतों के लिए 100% आत्मटिकाऊ बनने और राष्ट्रीय सौर में योगदान देने के लिए केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष वेद प्रकाश गोयल की अध्यक्षता में हितकारों के साथ कई विषयों पर चर्चा करने का आयोजन किया है। भारत का मिशन 2033 तक Railway के लिए 100% विद्युतीकरण प्राप्त करने की महत्वाकांक्षी योजना के साथ भारतीय Railway की ऊर्जा खपत 2030 तक 33 बिलियन से अधिक इकाइयां बनाने वाली है, जिसकी वर्तमान वार्षिक आवश्यकता लगभग 21 बिलियन यूनिट है। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। मैं कोशिश करता हूं कि हमेशा आप लोगों के लिए बहुत अच्छे कंटेंट लाऊं और ये जो 30 बेस्ट एमसीक्यूज़ हैं, सेलेक्टिव एमसीक्यूज, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके आगामी एग्जाम के लिए। So thanks for watching, please like this video and subscribe our channel. Thank you so much.